जी ओ, कोछड़ी ओपड़ गयों इन्मों कोई याद को नी, इन्मों कोछड़ी ओपड़ गयों जी, गौर्मेट का कह बेनती है जी, गौर्मेट सुनके जी, ओ, काम कर दे तो गुनोई आथो बरसात का कच्चे मकान में निवास करने वालों पर चल रहा है कहर क्योंकि बरसात के बाद गरों के अंदर पानी जाने से मकान की शत्तें गिर चुकी है इसी परकार की गटना गाम बाकरावाली संग्रिया तसील में हो चुकी है برسات کے دنوں میں لوگوں کا گھروں کے اندر رہنا بھی مشکل ہو چکا ہے कیوں कि उनके मकानों की शक्तें गिर चुकी है लोगों ने सरकार से गोहार लगाई है की सरवे कर हमारे को कच्चे मकान गिरने का बुआवजा सरकार देवे किसान निता विकरम सिंग कलेरी ने बताया कि पिछले कई सालों से बरसात के आने की बज़े से बहुत से लोगों के मकान गिर जाते हैं को बिदान सवा के अंदर पूरी बिदान सवा संग्रिया के अंदर सर्वे करवा कर जिन लोगों के मकान गिरे हैं उनको मुआवजा दिलाने के लिए सरकार को लिखना चाहिए। करने वाले लोगों के सामने जैसे ही बरसात आती है। उसी समय ये समस्या उत्पन हो जाती है कि उनके घर के अंदर पाणी चला जाता है और शते उनकी गिर जाती हैं उसके बाद उनकी पीडा सरकार के स्तर से नहीं सुनी जाती है। करने जी दुवानी कोने इंगो बालो टूट गयो एक वो दूसरो और टूट गयो जी अब के करां। करने वाली बात होगी कि क्या सरकार जां गराम पंचैत गिरे हुए मकानों के लोगों को कितनी जल्दी सर्वे कर उनको सरकार की तरफ से सेता देती है और कच्चे मकान जिन लोगों के गिर चुके हैं उनके निवास के लिए सरकार के स्थ से क्या रहने के परवंद किये जाते हैं। कलम निवज के लिए गुर्देव सेंग सैनी की रिपॉर्ट